हम जीसीडी निकालना देखेंगे एन नम्मर का या किसी एरे में जो नम्मर है उसका जीसीडी निकालना देखेंगे तो इसको निकालने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है जीसीडी तो समझेंगे जीसीडी क्या होता है उसको समझना होगा और जीसीडी किस प्रोसेस से नि कैसे काम कर रहा है तो हम सबसे पहले क्या करेंगे जी सीटी निकालना है जावा स्क्रिप्ट में तो उसमें हम स्क्रिप्ट टैग ओपन कर देते हैं स्क्रिप्ट यह हो गया सबसे पहले आप GCD को समझेगा उस वीडियो से उसके बाद यहां पे हम GCD कैसे एक एरे का निकालते हैं उसको समझेंगे तो सबसे पहले हम क्या करते हैं सबसे पहले हम निकालेंगे तो दो नम्मर पास कर दिए और बी कंडिशन लगाते हैं एक मौडूलस बी इकोल टू इकोल टू जीरो जाने सिंपल एसे बी अगर डिवाइड हो जाता है बी से डिवाइड अगर हो जाता है तब अगर नहीं होता है तब डिवाइड हो जाता है पूरा पूरी कोई भाग से नहीं आता है तो बी को रिटन करो और नहीं आता है तो बार बार इस पोसिस को दो रहाओ जब तक कि अब एक और फंक्सिन क्रियेट करते हैं जी सी डी आर इसमें हम एरे डिक्लियर करते हैं भर नाम इक वल्टू कर देते हैं एरे में फेरीबल देते हैं फेरीबल देते हैं ट्वेंटी 35, 45, 60, 75, 95 वेरेबल देते हैं अब क्या करेंगा हम एक और वेरेबल देते हैं जी जिसमें हम दो नम्मर का जी सीडी निकाल लेते हैं तो जी सीडी जो फंक्सन हम क्रियेट के थे उसको कॉल करेंगे कॉल कर लिए Amma, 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 Amma निकाल के G में store कर दिए GCD का इस function को call किया हम GCD function जो है उसको call करके G में दोनों का GCD निकाल के store कर दिए अब क्या करेंगा हम for loop लगाते हैं i equal to 2 i less than num dot length i plus यहाँ समझना है i equal to 2 किसलिए दिए हैं तो 0 और one pocket का हम पहले से ही यहाँ GCD निकाल चुके हैं अब क्या करेंगे two pocket से last तक यानि 35 से 95 तक चिक करेंगे यहाँ length function का यह यहाँ less than है चुकि zero से counting होता है इसलिए minus one तक जाएगा इसलिए हम less than कर दिए हैं अब क्या करेंगा जी equal to कर देते हैं GCD इसका तो G, num taking value बढ़ता जाएगा और उसका GCD निकलता जाएगा logic समझते हैं पहले 10 सा 20 का निकलेगा फिर जो मेरा result आएगा उससे 35 का निकलेगा फिर जो result आएगा जैसे 32 सा 20 का आएगा 5 तो 5 और 35 का निकलेगा फिर 5 और 35 में भी GCD आएगा 5 तो फिर 5 और 45 का निकलेगा फिर 5 दोनों का फिर से GCD आएगा 5 तो फिर 5 और 60 का निकलेगा इस तरह क्या है last 95 तक मेरा चेक होगा अब क्या है last में हम क्या करते है result प्रिंट करते हैं तो console में हम प्रिंट कर जेते हैं console.log जी अब क्या करते है बटन लगा के इसको हम क्लिक करें तो बटन ऑन क्लिक देज़ेते हैं ऑन क्लिक जी सीडी चेक हम बटन के नाम दिए हैं इसको हम सेब करते हैं और यहां से यह.html में हम क्रियेट किया है तो इसको हम ओपिन करते हैं यह.html आ गया यहां हम देख सकते हैं चेक है तो सबसे पहले हम console को ओपिन करते हैं जैसे ही चेक पर क्लियेट करेंगे यहां देख सकते हैं मेरा 5 रिजल्ट आ गया इसको अगर हम करना चाहते हैं या simply हम alert में देना चाहते हैं यहां हम कर देते हैं इसको G को alert कर दो इसको save करते हैं और इसको refresh करेंगे दिख सकते हैं alert मेरा gcd का जो value है वो alert होके print हो रहा है यहां पर अगर हम value change करते हैं तो value change करके भी print कर सकते हैं तो simple logic है पहले हम दो नम्मर का gcd निकालेंगे फिर दो नम्मर से पूरे array को check करेंगे मेरा array का gcd निकालके उसको print करेंगे तो friends अगर आपको मेरा वीडियो पसंद रहता है तो please मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को like और comment जरूर करें अगर आप किसी प्रोग्राम में help चाहते हैं नीचे description में facebook & instagram का link है वहां से आप अपना question बेज सकते हैं